Hello children. Today we are going to learn a new poem and the title of the poem is The Duck and the Kangaroo. It is written by Edward Lear. So this poem elaborates the desire of a duck who is confined within the limits of the pond. एक डक होता है, उसकी एरिया क्या होती है? पॉन्ड उसी के अंदर रहता है। तो यहाँ उसका डिज़ायर दिखाया गया है, उसकी इच्छा दिखाई गई है कि कैसे वो उस पॉन्ड से बाहर निकल के और सारी दुनिया को देखना चाहता है। और इसके लिए वो हेल्प चाहता है अपने दोस्त की, जो कि है एक कैंगरू। वो उससे रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज़ मुझे एक वर्ल्ड ट्रिप पे ले चलो अपने पीठ पे बिठा के। So let's read this poem now. Said the duck to the kangaroo, good gracious, how you hop over the fields and the water too, as if you never would stop. So the duck is awestruck to see the movement of the kangaroo. वो Kangaroo को देख के बहुत ही भौचक्का रह जाता है कि अरे वाह, ये तो बहुत ही कूद फांद करता है। It express that the kangaroo could hop continuously over the field and water bodies. कि तुम कैसे ज़मीन पे भी कूद लेते हो, पानी के अंदर भी चल लेते हो, तुम तो बड़े ही स्मार्ट हो, जैसे कि तुम कभी रुकोगे ही नहीं। My life is a bore in this nasty pond. Nasty का मतलब होता है अनप्लेजेंट, जो कि अच्छा नहीं है। तो यहाँ पे डक जो है वो अपनी लाइफ के बारे में बता रहा है कि मेरी लाइफ तो बड़ी ही बोरिंग है। And I long to go out in the world beyond. Long to go का मतलब है मेरी इच्छा है कि मैं कहीं बाहर जाऊँ। वर्ल्ड बियॉन्ड, इस मेरी दुनिया जो है पॉन्ड उसके बाहर। I wish I could hop like you, said the duck to the kangaroo. मेरी बहुत दिली इच्छा है कि मैं तुम्हारी तरह हॉप करूँ, कूदूँ। ऐसा कौन कह रहा है? डक कह रहा है Kangaroo को। Please give me a ride on your back, said the duck to the kangaroo. I would sit quite still and say nothing but quack. तो यहाँ पे the duck request the kangaroo to give it a ride on its back, कि तुम मुझे अपनी पीठ पे बैठा लो प्लीज़। और एक प्रॉमिस भी करता है। क्या प्रॉमिस करता है? I would sit quite still, मैं बिल्कुल चुपचाप बैठूंगा, and say nothing but quack. What is quack? A sound which is made by the duck. मैं सिर्फ क्वैक क्वैक करूँगा और कुछ नहीं करूँगा। The whole of the long day through, and we would go to the Dee and the Gellibolly. तो यहाँ पे ये दो प्लेसेस हैं जहाँ डक जाना चाहता है। We don't know कहाँ है ये इमेजिनरी प्लेसेस। वो कहता है हम डी जाएंगे, हम जेली बोली जाएंगे, over the land and over the sea. Please take me a ride. Oh do, said the duck to the kangaroo. तो वो अपनी लिस्ट बनाता है प्लेसेस की कि हम यहाँ वहाँ जाएंगे, विजिट करेंगे। And it adds that they would hop over the land and the sea.
Said the kangaroo to the duck, This requires some little reflection. Perhaps on the whole it might bring me luck, and there seems but one objection. तो अब तक डक कह रहा था अपनी विश के बारे में, अब उसकी बात का रिप्लाई दे रहा है कैंगरू। वो क्या कह रहा है? This requires some little reflection. Reflection का मतलब होता है विचार, यानी तुम्हारी इस रिक्वेस्ट पे भैया मुझे दिमाग में एक विचार आया है मेरे। On the whole it might bring me luck and there seems but one objection. बस एक ही ऑब्जेक्शन है मुझे तुम्हारी इस रिक्वेस्ट पे, जो तुम कह रहे हो ना कि मुझे घुमाने ले चलो, इस पे एक मेरे एक प्रॉब्लम है, which is if you will let me speak so bold, your feet are unpleasantly wet and cold. तो तुम्हारे पैर जो हैं वो इतने वेट, गीले और ठंडे हैं, and would probably give me the rheumatics. Rheumatics का मतलब होता है दर्द। जो ठंड का मौसम होता है, अगर हम ठंडे में, जैसे आप देखिए बर्फ़ को अगर आप अपने शरीर पे रख लो या हाथ पे रख लो तो हाथ सुन्न हो जाता है। तो कैंगरू वही कह रहा है कि भाई तुम्हारे पैर तो बड़े ही ठंडे और गीले होते हैं, अगर तुम मेरे ऊपर बैठ जाओगे तो it will give me a body pain. तो ये एक ऑब्जेक्शन तो मुझे है, कैसे ले चलूँ मैं तुम्हें, मुझे ठंड लग जाएगी, बीमार हो जाऊँगा मैं, है ना। Said the duck as I sat on the rocks. तो अब इसकी बात का जवाब फिर से डक दे रहा है। As I sat on the rocks, यहाँ बेटा सैट की स्पेलिंग गलत है, ई नहीं आएगा, एस ए टी। तो वो कह रहा है कि कल जब मैं रॉक्स पे बैठा था तो मुझे भी तुम्हारी प्रॉब्लम का एक सोल्यूशन दिमाग में आया है। I have thought over that completely, मैंने बहुत सोचा उसके बारे में। And I bought four pairs of worsted socks which fit my web feet neatly. तो हम जानते हैं ना कि डक का जो पैर होते हैं डक के, वो कैसे होते हैं, वेब टाइप होते हैं। तो कहता है कि मैं एक ऐसे सॉक्स लाया हूँ, फोर पेयर, चार जोड़ी, जो मैं एक के बाद एक अपने पैरों में पहन लूँगा, जिससे मेरे पैर जो हैं वो ठंडे नहीं रहेंगे, वो गर्म हो जाएँगे। And to keep out the cold I have bought a cloak, C L O A K. Cloak का मतलब होता है श्रग, यानी एक गर्म कपड़ा, वो भी लाया हूँ मैं। And every day a cigar I smoke, और हर रोज़ मैं एक सिगार भी पीऊँगा, सिगरेट होती है ना, वो भी पीऊँगा ताकि मेरी बॉडी गर्म रहे। All to follow my own dear true, और ये सब मैं अपने प्यारे दोस्त के लिए करूँगा, love of a kangaroo. So what the duck said कि मुझे ऐसा ख्याल आया है, I thought over it and in order to avoid your objection I have bought four pairs of socks so my feet will be warm and, and also wear a cloak or shrug and also smoke a cigar every day. So the duck would do all this to protect his friend kangaroo.
Said the kangaroo I am ready. तो डक की बात सुन के, यानी इतना इंतज़ाम कर लिया है डक ने, तो कैंगरू भी बहुत खुश हो जाता है और वो क्या बोलता है, I am ready, मैं तुम्हारी इच्छा पूरी करने के लिए तैयार हूँ। All in the moonlight pale, but to balance me well, dear duck sit steady. तो हम शाम को जब मूनलाइट होगी तब चलेंगे और मेरा बैलेंस बहुत अच्छा सा रहे, इसलिए प्यारे डक तुम बहुत ही सीधे होके बैठना। And quiet at the end of my tail. तो आप देख रहे हो ना ये कहाँ बैठा है डक, तो ये कैंगरू रिक्वेस्ट करता है कि तुम मेरी टेल पे बैठ जाना ताकि मेरा बैलेंस भी बना रहे। So away they went with a hop and a bound, दोनों निकल पड़ते हैं। And they hop the whole world three times round. कितनी बार? तीन बार पूरी दुनिया का चक्कर लगाते हैं। And who so happy, oh who, as the duck and the kangaroo. तो कैंगरू जो है, he was satisfied with the duck's response and got ready for the ride. And at night when the sky was filled with the pale light of the moon, पूरी चांदनी बिखरी हुई थी, उस टाइम वो निकलते हैं। They started their trip with a hop. The kangaroo asked the duck to hold it firmly, tight पकड़ लो मुझे। And they travelled around the world three times and both the friends enjoyed each other's company. So children, I hope you have understood this poem, which was a conversation between a duck and a kangaroo. दोनों ही फ्रेंड्स की बातचीत, उनकी विश जो है वो आपको समझ आ गई होगी। And still if there is any doubt you can any time ask me. Okay, have a good day.